दोस्तों अभी हमने जस्ट क्रेट ओपनिंग किया है प्रीमियम का, और अगर आप एक चीज़ ध्यान देंगे तो आप देख सकते हैं यहाँ पर <laughs> कितना गंदा भाई, कितना गंदा लग रहा है यार। bgmi वाले देखो, अचानक मेरी नज़र गई। अगर आपने क्रेट ओपनिंग का वीडियो नहीं देखा तो prajapati gaming पे जाके देख लेना, हमने वीडियो डाल दी है, ठीक है। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में हम आपको सिक्योरिटी से रिलेटेड कुछ ऐसी चीज़ें बताएंगे जो 1.7 में अपडेट हुआ है। अगर आप ध्यान नहीं देंगे तो आपकी आईडी Ban हो जाएगी, ठीक है। आपको कुछ बातों का ध्यान रखना है। जैसा कि आपको बताया कि bgmi वाले, PUBG वाले समय समय पे आपको इन्फॉर्म करते रहते हैं कि आप यह चीज़ें मत करो, नहीं तो 10 दिन का Ban लगा देंगे, 10 साल का Ban लगा देंगे <laughs> इस तरह से कुछ। तो आपको मेल सेक्शन में जाना है, ठीक है। सिंपली आपको मेल सेक्शन में जाना है। अब आपको जाना है नीचे। आप देख सकते हैं कि यहाँ पर नीचे एक नया चीज़ ऐड हुआ है, सिक्योरिटी मेल। यानी सिक्योरिटी से रिलेटेड अगर कोई भी चीज़ें आएंगी तो आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएंगी, ठीक है, सिक्योरिटी से रिलेटेड। ओके, तो अगर मैं यहाँ पर क्लिक करता हूँ मेल में, आप देख सकते हैं announcement, subject Battleground mobile India player security convention. आप देख सकते हैं, यानी सिक्योरिटी के बारे में कुछ बातें करनी हमसे bgmi वालों को, ठीक है। अगर आप थोड़ा सा स्क्रॉल करके नीचे जाएंगे ना, 1 2 3 4 5 6 7 8 9, ओ भाई नीचे बहुत सारा लंबा चौड़ा इन्होंने रूल बनाया हुआ है, ठीक है। अगर आप इसमें से कोई गलती करते हैं, कोई एक गलती कर देते हैं तो आपका आईडी Ban हो जाएगा एक हफ्ते के लिए, 2 हफ्ते के लिए, महीने के लिए, या तो परमानेंट। ओके, तो चलिए मैं आपको शॉर्ट में बता देता हूँ, आप पढ़ लेना, लेकिन यह चीज़ ज़रूरी है। अभी यह चीज़ गेम में इंप्लीमेंट हो गई है तो आप यह चीज़ ध्यान रखना। जैसे यहाँ पे दिया हुआ है चीटिंग और यूजिंग अनऑथराइज प्लगइन, यानी अगर आप किसी ऐसे, आपने देखा होगा पैक्स फाइल, लोग पैक्स फाइल यूज करते हैं ताकि जो आपका बंदा है काफ़ी तेज़ी से दौड़े, हेड शॉट लगे। आपने देखा होगा 90 FPS के लिए पैक्स फाइल होती है, मतलब बहुत कुछ होता है। आईपैड व्यू के लिए पैक्स फाइल होता है। तो अगर आप ऐसा कोई फाइल यूज करते हैं, चीटिंग करते हैं, तो आपकी आईडी Ban हो जाएगी। और अगर आप किसी थर्ड पार्टी सॉफ्टवेयर का यूज करते हैं तो आपका आईडी Ban हो जाएगा। थर्ड पार्टी सॉफ्टवेयर से मतलब है, आपने देखा होगा, आपको अगर सर्च करेंगे गूगल पे तो आपको मोड एपीके मिल जाएगा, ठीक है, 1.7 का मोड एपीके मिल जाएगा। तो ऐसा अगर आप किसी थर्ड पार्टी सॉफ्टवेयर का यूज करते हैं या तो आप किसी थर्ड पार्टी सॉफ्टवेयर के जरिए खेलते हैं, आपने देखा होगा कई ऐसे सॉफ्टवेयर अगर आप उनके थ्रू BGMI PUBG mobile को प्ले करते हैं तो आपका नो रिक्वाइल होगा। नो रिक्वाइल होगा मीन्स बंदे को सीधे हेड पे लगेगा और बंदे का लोकेशन आपको पता चल जाएगा। तो अगर आप ऐसा कुछ यूज कर रहे हैं तो आपका आईडी Ban हो जाएगा। हो सकता है 2 दिन के लिए Ban हो, हफ्ते के लिए Ban हो, 10 दिन के लिए, महीने के लिए, या तो परमानेंट यानी 10 साल के लिए Ban हो जाए। आप देख सकते हैं अगर आप किसी मोड एप्लीकेशन का, जैसा कि मैं आपको बताया, अगर आप किसी मोड एपीके का यूज करते हैं bgmi या PUBG mobile का, तो वहाँ पर भी आपको Ban लगने वाला है। दोस्तों मैं एक वीडियो इसके ऊपर बनाने वाला हूँ मोड एप्लीकेशन के ऊपर, लेकिन डर भी रहा हूँ यार कहीं कॉपीराइट ना आ जाए, क्योंकि अच्छी चीज़ें बताना bgmi PUBG मोबाइल को बुरा लग जाता है भाई। मैं लोगों को अच्छी बातें बताता हूँ कि आप यह काम ना करो, फंस जाओगे। आपने देखा होगा मेरा एक चैनल तो बंद ही हुआ है, ठीक है, तो छोड़ो इस बात को। अब यहाँ पर दिया हुआ अगर आप अपने फ़ोन के हार्डवेयर से कुछ भी, मतलब बहुत लोग होते हैं रूट करके खेलते हैं, रूट से पता नहीं चलता bgmi वालों को कि बंदा हैक करके खेल रहा है कि नहीं खेल रहा है। अगर आप ऐसा भी करते हैं रूट करके, यानी हार्डवेयर से कुछ छेड़छाड़ करते हैं, तो आपका आईडी Ban हो जाएगा। अगर आप किसी बंदे को गाली देते हैं, ठीक है, अपने टीममेट को गाली देते हैं, किसी बंदे को गाली देते हैं, आपको रिपोर्ट पड़ा, आप देख सकते हैं कि यहाँ पर छः नंबर में बहुत लंबा चौड़ा लिखा हुआ है, ठीक है। गाली आपको मतलब किसी के खिलाफ गाली यूज नहीं करनी है, किसी जाति धर्म के ऊपर कमेंट नहीं करना है, ठीक है, ऐसी चीज़ें यहाँ पर लिखी हुई है। तो अगर आप ऐसा करते हैं तो आपका आईडी Ban हो जाएगा, ठीक है। हो सकता है वन वीक के लिए, टू वीक के लिए, या तो परमानेंट Ban हो जाए। तो आप ये चीज़ ध्यान रखना। यहाँ पर बहुत सारी चीज़ें हैं, तो आप इन सबको रीड कर लेना, ठीक है। मैं आपको बता दूं बेसिकली आईडी Ban कैसे होती है, ठीक है। जो मेन पॉइंट मैं आपको बता देता हूं, आपको हैक नहीं लगाना, पहली बात आपको किसी भी प्रकार का हैक नहीं लगाना है। दूसरा चीज़, अगर आप जीएफएक्स टूल को ना यूज करें तो अच्छा है। जीएफएक्स टूल से आईडी Ban नहीं होती, लेकिन कोई कोई जीएफएक्स टूल इतना फालतू होता है, इतना घटिया होता है ना कि आपको नो रिक्वायल प्रोवाइड करता है, नो रिक्वायल, नो ग्रास, मतलब हेड शॉट, एम क्या क्या होता है ना, तो वह चीज़ प्रोवाइड करता है। तो आप जीएफएक्स टूल ना यूज करें तो मेरे हिसाब से अच्छा है, ठीक है। थर्ड चीज़, अगर आप किसी हैकर के साथ में खेलेंगे, रैंक पुश करेंगे तो एक बंदे को रिपोर्ट पड़ेगा और वह मैनुअली चेक करेंगे bgmi वाले और आपको पा जाएंगे हाँ आप बार बार इसके साथ मैच खेल रहे हो, रैंक पुश कर रहे हो, तो आपकी भी आईडी Ban हो जाएगी। तो आप यह चीज़ ध्यान रखना। और फोर्थ चीज़, आप किसी को गाली ना दो, क्या फ़ायदा गाली देके, ठीक है। मैं एक वीडियो बनाऊंगा, मैं एक रिकॉर्डिंग किया हूँ, ठीक है। डिस्कॉर्ड सर्वर पे एक लंबा चौड़ा मैसेज दिया था कि आप ऐसा करो, लोग गालियाँ दे, आप गेम में यह चीज़ इंप्लीमेंट करो तो बंदे गालियाँ नहीं देंगे। मैं उसके ऊपर वीडियो बनाऊंगा, आप देख लेना, ठीक है। काफ़ी मज़ेदार वीडियो होगा, बंदे काफ़ी खतरनाक खतरनाक कमेंट कर रहे थे। तो दोस्तों आप इन सारी चीज़ों से बच के रहना, बाकी आपका आईडी Ban नहीं होगा, ठीक है। टेंशन मतलब Ban नहीं होगा। और कार्डिंग वार्डिंग से बच के रहना, क्योंकि बहुत से लोग पैसा लेते हैं तो कार्डिंग की यूसी दे देते हैं। तो बस दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही। वीडियो पसंद आती तो प्लीज़ लाइक करना, शेयर करना, चैनल को सब्सक्राइब करना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।